Welcome, बहुत बहुत स्वागत है आपका sarkari syllabus यूट्यूब चैनल पर। और अभी हम बात करेंगे राजस्थान लोक सेवा आयोग अजमेर द्वारा जारी की गई एक वैकेंसी के बारे में। देखिए, वैकेंसी का नाम मैं यहाँ से बता देता हूँ, एग्रीकल्चर ऑफिसर, ठीक है, हिंदी में कृषि अधिकारी इसको बोलते हैं। एक अच्छी तनख्वाह की पेमेंट की नौकरी होने वाली है। अब देखिए, कोई अगर अच्छी नौकरी है तो वैकेंसी कम ही होती है, ठीक है। और वैसे भी अगर स्टेट का कोई लोक सेवा आयोग जो है ना वैकेंसी जारी करता है तो उस वैकेंसी की अहमियत होती है, बहुत ज़्यादा वैकेंसी नहीं होती है, ठीक है। तो राजस्थान लोक सेवा आयोग द्वारा ये वैकेंसी जारी की गई है और ये भर्ती पहले आई थी 2020 में, ठीक है। तो हम बड़ी ही चीज़ों को विस्तार से डिस्कस करेंगे, कम समय लेने की कोशिश करेंगे। तो देखिए, चलिए चालू करते हैं। तो एक चीज़ इंपॉर्टेंट पहले बता दूं कि जो बच्चे 2020 की भर्ती में फॉर्म भरे थे और अभी आके जो है ना उनकी डेट ऑफ बर्थ ज़्यादा हो गई, मतलब एज उनकी कम पड़ रही है, जो एज से उम्र सीमा है वो कम पड़ रही है, तो उनके लिए एक खास प्रावधान रखा है कि उन्हें तीन साल की उम्र सीमा में और छूट दी जाएगी जिन्होंने 2020 में अप्लाई किया था, ठीक है। अब देखते हैं कुछ काम की बात क्या है कि टोटल 25 पदों पर भर्ती है। ऑल ओवर इंडिया के बच्चे फॉर्म भर सकते हैं, कोई दिक्कत की इसमें बात नहीं है। अब देखो, कैटेगरी वाइज भी आप यहाँ से चेकआउट कर सकते हो कि जनरल वालों के लिए कितनी सीटें हैं, एससी के लिए कितनी सीटें हैं, एसटी के लिए क्रमशः, ओबीसी के लिए क्रमशः, इकोनॉमी वीकर सेक्शन के लिए क्रमशः, ठीक है। तो ये हमने यहाँ पर बता दी। और हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी मैं यहाँ से आपको बता देता हूँ, जैसे कि भूतपूर्व फौजी को तीन सीटें हैं यहाँ पर, ठीक है। कैटेगरी वाइज भी आप देख सकते हो, ठीक। फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए यहाँ पर एक सीट है, ठीक है, फिजिकली हैंडीकैप्ड के लिए एक सीट है और भूतपूर्व फौजियों के लिए तीन सीट निर्धारित थी। अब हम थोड़ा सा और आगे चलते हैं, चीज़ों को बड़े ही अच्छे ढंग से हम देखते चलेंगे ताकि कोई दिक्कत की बात ना हो। अब देखो, इसमें सबसे पहले आती है एजुकेशन क्वालिफिकेशन। देखिए, अपने वीडियो को एच डी मोड में कर लो ताकि आपको क्लियरिटी में दिखाई दे, क्योंकि पीडीएफ उतनी अच्छी नहीं है, इसलिए थोड़ा सा क्वालिटी बढ़ा लीजिए। अनिवार्य शैक्षिक योग्यताएँ, मतलब आपके पास में क्या होनी चाहिए, तो सबसे ऊपर आपको लिखा है कि एमएससी एग्रीकल्चर या एमएससी हॉर्टिकल्चर, कृषि में आपके पास में एमएससी हो या बागवानी में एमएससी हो, तभी आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। किसी भी राज्य से किया हो, किसी भी सिटी, कहीं से भी, किसी भी यूनिवर्सिटी से किया हो, बट जो है ना वो यूनिवर्सिटी स्थापित की गई हो, मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी हो। ऐसा नहीं है कि पता नहीं कौन सी यूनिवर्सिटी की डिग्री लेके आ गए, ऐसा नहीं होना चाहिए। मान्यता प्राप्त यूनिवर्सिटी से आपने पीजी कर रखा हो एग्रीकल्चर में या हॉर्टिकल्चर में, आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। तो एक चीज़ ये यहाँ से और बताऊंगा कि कैरियर एडवाइस टाइप की, जिन बच्चों ने एजी से बीएससी, बहुत सारे बच्चे ऐसे हैं जो बीएससी एजी कर लेते हैं लेकिन फिर आगे पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं करते हैं। तो अपनी पढ़ाई एजी जब आपने जो है ना बीएससी कर रखी है तो आप जो है ना एमएससी भी कर लो, पीजी भी कर लो, क्योंकि इस टाइप की वैकेंसी कभी कभार आ जाती है, किस्मत किस्मत की बात है, आ जाती हैं तो कई बार आपकी किस्मत खुल जाती है, एकदम तगड़ी और बेहतरीन नौकरी आपको मिल सकती है, ठीक है। तो बीएससी एजी वाले एमएससी एजी ज़रूर कर लें, ठीक है। आगे देखते हैं।
आगे बढ़ने की श्रृंखला में एक एक चीज़ को बढ़ी और राजस्थान कल्चर का आपके पास में नॉलेज होना चाहिए और हिंदी आपको जो है ना पता होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि अगर आपको हिंदी नहीं आती है आप इसमें अप्लाई कर रहे हो तो ऐसा नहीं है, आपको हिंदी आना अनिवार्य है, ठीक है। वर्किंग नॉलेज ऑफ हिंदी और जो है ना नॉलेज ऑफ राजस्थानी कल्चर, तो ये चीज़ आपके पास में, इसका कोई अलग से आपके पास में टेस्ट नहीं होने वाला, लेकिन आपको आनी चाहिए। मान लीजिए आपको हिंदी बिल्कुल भी नहीं आती है तो आप राजस्थान में जाके करोगे क्या, लोगों के बीच कैसे काम करोगे, सरकार की चीज़ जो बताएगी वो आप लोगों तक कैसे पहुँचाओगे, यही तो एक सरकारी जो अधिकारी होता है उसका काम ही यही होता है, ठीक है। तो आप बात समझ गए। अब थोड़ा सा और आगे देख लेते हैं। आगे बढ़ने की श्रृंखला में शैक्षिक अर्हता देखिए यहाँ से, ठीक है। उक्त पद हेतु शैक्षिक अर्हता की अंतिम वर्ष की परीक्षा में सम्मिलित हुआ हो, सम्मिलित होने वाले व्यक्ति भी आवेदन का पात्र होगा। तो मतलब अगर आप जो है ना जैसे एमएससी की सेकेंड ईयर कर रहे हो तो भी आप इसमें फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। अपीयरिंग स्टूडेंट कैन अप्लाई, तो आप समझ गए। और आगे देख लेते हैं कि ग्रेड पे आपका जो ना लेवल 14 का भाई सैलरी आपको मिलने वाली है, पे मैट्रिक्स से, तो आपकी सैलरी जो है ना करीब करीब जो है ना साठ हज़ार से ऊपर ही बैठने वाली है, साठ से सत्तर हज़ार के आसपास में बैठने वाली है। लेवल 14 ग्रेड पे का वेतन है, तो सैलरी एकदम ज़बरदस्त है आपकी, ठीक है। सैलरी में कोई दिक्कत आपकी नहीं होने वाली है, ठीक है। उम्र सीमा की बात करें तो 20 से 40 साल तक का कोई भी युवा भाग ले सकता है, लड़का हो या लड़की, कोई दिक्कत की बात नहीं। और उम्र सीमा की गणना होगी एक दो हज़ार एक एक पच्चीस से। अब एक इम्पॉर्टेंट चीज़ मैं आपको और बता देता हूँ कि जिन अभ्यर्थियों ने 2020 में विज्ञापित फॉर्म किए गए थे जिसके तहत आयु की गणना एक एक दो हज़ार इक्कीस को किया गया था, ठीक है। तत्पश्चात उसके लिए कोई जो है ना विज्ञापन जारी नहीं किया। अतः उक्त पद हेतु जो अभ्यर्थी, कोई भी अभ्यर्थी, यहाँ ऐसा नहीं कि जिसने 2020 में जो है ना एग्ज़ाम दिया हो या फॉर्म भरा हो, ऐसा नहीं है, ठीक है। तो हर एक व्यक्ति को एक तरह से देखा जाए उक्त पद हेतु अभ्यर्थी दिनांक एक एक पच्चीस को अधिक आयु, जिनकी भी उम्र सीमा पूरी हो जा रही है, उन सबको जो है ना तीन वर्ष की अतिरिक्त छूट दी गई, क्योंकि तीन साल तक 2020 से 2000 ये 24 चल रहा है, तो इन तीन सालों में 21, 22, 23 में कोई भी वैकेंसी नहीं आई, इसलिए तीन साल की छूट अलग से दी जा रही है। तो जनरल आदमी 40 से 43 साल तक की मैक्सिमम उम्र सीमा आपकी यहाँ से हो जाती है। बात समझ गए? ये काफ़ी अच्छी चीज़ लगी मुझे जो है ना, अगर वैकेंसी नहीं आती है तो जो है ना उम्र सीमा वगैरह में छूट देना चाहिए, क्योंकि लोग बैठे हैं तो कम से कम उन्हें जॉब मिलनी चाहिए। अब हम थोड़ा सा और आगे देख लेते हैं, चयन प्रक्रिया की बात कर लेते हैं। और देखो एस सी एस टी वालों को पाँच साल, ओ बी सी की तीन साल, फिजिकली हैंडीकैप्ड वालों को दस साल, ये सब लोगों को छूट मिलेगी, बशर्ते वो राजस्थान की होनी चाहिए। अगर आप दूसरे स्टेट के हो तो आप जनरल की तरह फॉर्म भर सकते हो, ठीक है। अन्य विवरण की बात कर लेते हैं, चयन प्रक्रिया की बात करें तो आपका सिर्फ एक जो है रिटन एग्जाम के बेस पर सिलेक्शन होने वाला है, सिर्फ एक रिटन एग्जाम। आप यहाँ से देख लीजिए, लिखित परीक्षा की मेरिट बनाई जाएगी लिखित परीक्षा में, और जो आ जाएंगे वो बस वो सिलेक्टेड है। परीक्षा की तिथि वगैरह अभी सूचित नहीं की गई, ये आगे जो ना बताया जाएगा, ठीक है। आवेदन तिथि की बात करें तो सात तीन दो हज़ार चौबीस से पाँच चार, मतलब कि सात मार्च से पाँच अप्रैल तक आप अपने ऑनलाइन एप्लीकेशन भर सकते हो। वेबसाइट ये है W W W dot R P S C Dot government dot in पर जाकर ये आपको लिखी है सामने, इस पर जाकर आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन वगैरह भर सकते हो, ठीक है। अभी चालू नहीं हुए, सात तारीख से चालू होंगे, सात मार्च से, तब जाकर आप अपना ऑनलाइन एप्लीकेशन भर लीजिएगा। आगे देखते हैं, फॉर्म फीस के बारे में चर्चा कर लेते हैं कि फॉर्म फीस कितनी है। जनरल वाले बच्चों से छः सौ रुपये ली जा रही है, बाकी जो रिजर्व कैटेगरी उनसे चार सौ रुपये की फॉर्म फीस ली जा रही है। थोड़ा सा और आगे देख लेते हैं। अब देख लेते हैं इसका सिलेक्शन प्रोसीजर किस तरह से रहने वाला है। तो सिर्फ आपका एक रिटन एग्जाम के बेस पर नौकरी होने वाली है, और बाकी अगर आरपीएससी जारी करता है तो आपको जो है ना इंटरव्यू भी रहता है, प्री मेंस भी रहते हैं, लेकिन इसमें सिर्फ एक रिटन एग्जाम है और बेहतरीन नौकरी है। तो सबसे पहले नॉलेज ऑफ राजस्थान, इसके चालीस क्वेश्चन रहेंगे, चालीस नंबर के रहेंगे, ठीक है। इसके बाद आपका सब्जेक्ट स्पेसिफिक रहेगा, जो आपने जो है ना एग्रीकल्चर या हॉर्टिकल्चर में आपने डिग्री करके रखी है, डिग्री नहीं आपने पीजी करके रखी है, पोस्ट ग्रेजुएट करके रखी है, ठीक है। तो इसी से प्रश्न रहेंगे आपकी जो ना पीजी डिग्री रही है और यूजी दोनों से कंबाइंड क्वेश्चन ही रहेंगे। कठिनता के स्तर आपका रहेगा भाई पीजी स्तर का, मतलब कि ऐसा नहीं कि दसवीं बारहवीं बारहवीं में जो एग्रीकल्चर होता है उस तरह से रिलेटेड कोई क्वेश्चन आया, ऐसा नहीं, क्वेश्चन टफ होंगे क्योंकि भाई ये नंबर एक का एग्ज़ाम है, स्टेट सिविल सर्विसेज का एग्ज़ाम है, तो कठिनता के स्तर तो रहेगा। आपका सब्जेक्ट रिलेटेड एक सौ दस आएगा, एक सौ दस टोटल की बात करें तो आपका जो है टोटल डेढ़ सौ क्वेश्चंस रहेंगे, डेढ़ सौ नंबर के रहेंगे, समय आपको मिलेगा ढाई घंटे, ठीक है। नेगेटिव मार्किंग रहेगी, अगर गलत करते हो तो एक तिहाई नंबर आपका काट लिया जाएगा, ठीक, एक तिहाई नंबर आपका काट लिया जाएगा। तो ये चीज़ ज़रूरी हो गई। अब थोड़ा सा और देखा जाए आगे, और आगे बढ़ने की श्रृंखला में एक ही चीज़ों को हम काफ़ी अच्छे से देखते हुए चलते हैं। जो चीज़ ज़रूरी लगती है उनको तो ज़रूर देखते हैं, ताकि कुछ आपको जो ना अपीयरिंग वाले फॉर्म भर सकते हैं, इस चीज़ को आप याद रख सकते हैं, बाद में जो है ना कोई दिक्कत की बात आपको सामने ना आए। तो यहाँ से जो है ना ये नोटिफिकेशन की समाप्ति हो जाती है, और उम्मीद करता हूँ कि मोस्टली चीज़ें आपको क्लियर हो गई होंगी, ठीक है। कब फॉर्म भरना, किसे फॉर्म भरना, उम्र सीमा में क्या छूट है, क्या सिलेक्शन प्रोसीजर है, सारी चीज़ें हमने बता दी। और एक जो कैरियर एडवाइस हमने यहाँ पर दी उसको ज़रूर ध्यान दीजिएगा कि बीएससी जो उन्होंने एजी करके रखी है, ठीक है, एजी वाले, वो जो है ना बीएससी नहीं आप एमएससी ज़रूर कर लो, ठीक है। फ्यूचर में हो सकता है आपकी किस्मत और खुल जाए। अगर आपने बीएससी एजी करके रखी है, आप बैंक वगैरह या कहीं जाओगे तो आपको जो है ना चालीस हज़ार पचास हज़ार के आसपास जॉब मिलेगी। आप जो है ना एमएससी कर लेते हो और सरकारी नौकरी कहीं फिर लग जाती है तो एक बेहतरीन करियर हो जाता है, ठीक है। तो और जिन्होंने एमएससी करके रखी वो नेट वगैरह एग्ज़ाम वगैरह दें, कुछ आगे और मतलब कि रुकना नहीं है, चलते जाना है, ठीक है, लड़ना है, डट के लड़ना है। इन्हीं शब्दों के साथ वंदे मातरम।